अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आज हम बना रहे हैं chocolate cheese paratha. चलें हम बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम डो तैयार कर लेते हैं। डो बनाने के लिए मैदा लिया है मैंने 3 कप, 1/4 टीस्पून मैंने उसमें नमक का ऐड कर दिया है, 1 चम्मच मैंने उसमें cooking oil डाल दिया है, आधा कप लिया है मैंने सूजी का। अब इन सब चीज़ों को पानी की मदद से हम गूंद लेंगे। आटा आपने बहुत ज़्यादा सख्त नहीं गूंदना है, ना ही नरम गूंदना है, दरमियाना आटा गूंदिएगा। पानी मैंने रूम टेम्परेचर पर लिया है। ये हमारा आटा गूंद गया है। अब मैं इसको कवर करके रख दूंगी 20 से 25 मिनट के लिए। बहुत ज़्यादा गर्मी हो तो फ्रिज में रख दिएगा, नहीं तो बाहर ही रहने दिएगा। ये मैंने कवर कर दिया है। 25 मिनट गुजर गए हैं, हमारी डो बिल्कुल रेडी है। अब मैं इसके दरमियाने साइज़ के 2 पेड़े बना लूँगी। सिर्फ इतना आटा लेना है आपने। इस तरह से पेड़े बना लीजिएगा। ये 2 रोटियां बेल ली हैं मैंने। अब मैं इसके ऊपर chocolate syrup अप्लाई कर दूंगी। चम्मच की मदद से इसके ऊपर सिरप अप्लाई कर दिएगा। 2 से 3 चम्मच इसके ऊपर सिरप लगा दिएगा। रोटी के किनारे छोड़ दिएगा, किनारों पर आपने सिरप नहीं लगाना है। हाफ कप मैंने mozzarella cheese का ले लिया है। 10 मिनट पहले चीज़ को फ्रीज़र करके कश कर लिएगा। ये सारी चीज़ मैंने इसके ऊपर डाल दी है। 1 से 2 चम्मच इसके अंदर icing sugar के डाल दिएगा, या जितनी आपको पसंद हो। इससे बहुत ही ज़बरदस्त टेस्ट आएगा इसका। ये मैंने डाल दिए हैं। उंगली की मदद से किनारों पर पानी लगा दिएगा इसके अच्छे तरीके से। ये सारा पानी लग गया है। अब दूसरी रोटी को मैं इसके ऊपर रख दूंगी। ये देखें इस तरह से चारों तरफ से उंगली की मदद से किनारों को बंद कर दिएगा। किनारे बंद करने के बाद रोटी को दोनों साइडों से अच्छी तरह से दबा दिएगा ताकि ये खुले नहीं। ये देखें इस तरह से। अब एक तवा ले लिया है मैंने, तवे के नीचे आंच खोल दी है। तवे को पहले हल्का सा गर्म कर लिएगा। आंच आपने मीडियम से लो रखनी है। 3 चम्मच मैंने cooking oil के डाल दिए हैं तवे के ऊपर। रेसिपी अच्छी लगती है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिया करें, वीडियो को लाइक कर दिया करें और शेयर कर दिया करें। हल्का सा हम ऑयल को भी गर्म कर लेंगे, फिर इसके ऊपर रोटी डालेंगे। ये ऑयल गर्म हो गया है, पराठा डाल दिया है मैंने तवे के ऊपर। पहले एक साइड से इसे गोल्डन ब्राउन कर लिएगा, फिर पलटिएगा। हमारा पराठा एक साइड से गोल्डन ब्राउन हो गया है। इस साइड पर भी 2 चम्मच मैं तेल के डाल दूंगी। अब इसको पलट दिएगा। ये देखें कितना अच्छा कलर आ गया है दूसरी साइड से इसका। दूसरी साइड से भी आप इसको गोल्डन ब्राउन कर लीजिएगा। ये हमारा पराठा रेडी है, हम इसे उतार लेते हैं। हमारा यमी सा chocolate cheese paratha बिल्कुल रेडी है। ये बड़ों और बच्चों को दोनों को पसंद आएगा। इसे घर पर ट्राई करिएगा। रेसिपी अच्छी लगी है तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा।